नमस्ते, मैं हूं प्रशांत, आप देख रहे हैं The Lallantop. खबर पर बढ़ने से पहले आपको ये बता दूं कि हमारे संपादक सौरभ द्विवेदी जी यूपी की यात्रा पर जा चुके हैं। लाइव आएंगे, आपसे मुखातिब होंगे, लेकिन सिर्फ Lallantop UP चैनल पर। तो फिर देर किस बात की, फटाफट सब्सक्राइब करिए और पूछिए क्या हाल है यूपी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं खबर की तरफ। खबर है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी यानी कि JNU से। JNU में इंजीनियरिंग के छात्रों के लिए तैयार कोर्स के कंटेंट को लेकर विवाद हो गया है। इसमें कहा गया है कि कट्टरपंथी धार्मिक आतंकवाद का एकमात्र रूप इस्लामिक Jehadi आतंकवाद है। ये भी कि तत्कालीन सोवियत संघ और चीन के कम्युनिस्ट शासकों ने सरकार प्रायोजित आतंकवाद को बढ़ावा दिया, जिससे कट्टरपंथी इस्लामिक राज्य प्रभावित हुए। तो आइए बताते हैं कि ये पूरा मामला क्या है। एंटी Terrorism से जुड़ा ये कंटेंट इंजीनियरिंग के पांचवें साल में एमएस के छात्रों के कोर्स का हिस्सा है। इंजीनियरिंग में बीटेक के बाद अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में विशेषज्ञता के साथ एमएस करने वाले छात्रों के कोर्स में ये पढ़ाया जाएगा, लेकिन ये optional होगा। 17 अगस्त को एकेडमिक काउंसिल की बैठक में एक नए paper को अनुमति दी गई। इस पर विवाद हुआ। मानसून सेमेस्टर के लिए ऑनलाइन क्लासेस 20 सितंबर से शुरू होंगी और छात्र इसे इस सेमेस्टर में पढ़ सकते हैं। इस optional कोर्स में इंजीनियरिंग के छात्रों को यह पढ़ाया जाएगा कि आतंकवाद से कैसे निपटा जाए और इसमें विश्व शक्तियों की क्या भूमिका हो। लेकिन विवाद यह है कि एक धर्म विशेष को आतंकवाद से जोड़ा गया है। कट्टरपंथी धार्मिक आतंकवाद को Jehadi आतंकवाद बताया गया है। इंडियन एक्सप्रेस में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक इस कोर्स में कट्टरपंथी धार्मिक आतंकवाद और उसके प्रभाव शीर्षक वाले एक चैप्टर में लिखा है कि कट्टरपंथी धार्मिक आतंकवाद ने उन 21वीं सदी की शुरुआत में आतंकवादी हिंसा को जन्म देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कुरान की गलत व्याख्या की वजह से Jehadi हिंसा को तेजी मिली। ये विचारधारा आत्मघाती हमलों का भी महिमा मंडन करती है, ऐसी बातें लिखी हैं। इनमें आगे कहा गया है कि कट्टरपंथी इस्लामिक मौलवियों द्वारा साइबर स्पेस के शोषण के परिणाम स्वरूप दुनिया भर में Jehadi आतंकवाद का इलेक्ट्रॉनिक प्रसार हुआ है। Jehadi आतंकवाद के ऑनलाइन प्रसार की वजह से धर्मनिरपेक्ष गैर इस्लामिक समाजों में भी हिंसा में तेजी आई है। इस कोर्स की रूपरेखा तैयार की है प्रोफेसर अरविंद कुमार ने। वो Centre for Canadian, US and Latin American Studies के चेयरपर्सन भी हैं। आज तक के संवाददाता कुमार कुणाल ने अरविंद कुमार से बात की, इस कोर्स की ज़रूरतों पर भी बात की। उन्होंने कहा कि यह हमारे उस कोर्स का हिस्सा है जिसे बीटेक करने के बाद छात्र अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में पढ़ सकते हैं। इसमें हम ऐसे विषय का चुनाव करते हैं जिसका अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ तकनीक से भी संबंध हो। भारत के नज़रिए से आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई एक महत्वपूर्ण विषय है। ऐसे समय में जब विश्व में कई देश भारत की सुरक्षा जरूरतों पर उतना ध्यान नहीं दे रहे हैं जितना ज़रूरी है, ऐसे में विषय और अहम हो जाता है।
आतंकवाद पर एक धर्म विशेष को दोषी ठहराने के सवाल पर अरविंद कुमार ने जवाब दिया कि जिहाद एक वैश्विक चुनौती है। ऐसे समय में जब अफगानिस्तान पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है, तब इससे समसामयिक विषय और कोई नहीं हो सकता था। जिहाद को लेकर अलग-अलग देशों को आपसी सहयोग की ज़रूरत है। खासतौर पर दक्षिण एशिया के जियोपॉलिटिक्स पर इसका काफ़ी प्रभाव है। जो लोग इसको लेकर विवाद कर रहे हैं, उन्हें यह भी देखना चाहिए कि इस विषय का हिस्सा साइबर और आर्थिक आतंकवाद को भी बनाया गया है। विश्वविद्यालय के एकेडमिक काउंसिल की बैठक 17 अगस्त को हुई थी। इस पाठ्यक्रम के मामले में निर्णय लेने वाली विश्वविद्यालय की सबसे बड़ी बॉडी है। इस दौरान Countering Terrorism, Asymmetric Conflict and Strategies for Cooperation Among Major Powers शीर्षक वाले एक optional paper को मंजूरी दी गई। JNU शिक्षक संघ का आरोप है कि जिस बैठक में इस कोर्स को पारित किया गया, उसमें चर्चा करने की अनुमति ही नहीं थी। शिक्षक संघ का यहां तक आरोप है कि जिस स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में इस विषय की रूपरेखा तैयार हुई है, उसके डीन को भी ऐसी कोई जानकारी नहीं थी। इंजीनियरिंग के डीन यह कह रहे हैं कि चूंकि यह विषय उनके क्षेत्र से बाहर है, इसलिए उन्होंने इसको मंजूरी दे दी है। आप देख रहे थे The Lallantop, बने रहिएगा हमारे साथ। शुक्रिया।